जी हां, आपने वीडियो के थंबनेल में जो देखा वो सच है। वीडियो के अंत तक आप भी इससे सहमत नजर आएंगे। तो स्वागत है आपके अपने न्यूज चैनल Purvanchal patrika में। तो दोस्तों, वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होगा, इसलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। पिछले कुछ सालों में भारत और अमेरिका के बीच संबंधों में बहुत मजबूती आई है, लेकिन अमेरिका के रवैये ने हर बार संशय पैदा किया है। बेशक मौजूदा राष्ट्रपति Donald trump भारत से दोस्ती की अक्सर दुहाई देते रहे हो, लेकिन उनके बयानों और तेवरों ने भारत को सशंकित ही किया है। वैश्विक कोरोना संकट के बीच एक बार फिर ट्रंप ने कुछ ऐसा किया है जिसे जानकर हर भारतीय हैरान है। ट्रंप ने साफ तौर पर धमकी दे डाली है कि अगर भारत हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन दवा की आपूर्ति नहीं करता है तो वह जवाबी कार्रवाई करेगा। भारत ने कुछ दिनों पहले ही हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन दवा के निर्यात पर बैन लगाया था, क्योंकि कोरोना वायरस के इलाज में इसकी महत्वपूर्ण भूमिका मानी जा रही है। ट्रंप ने मीडिया को संबोधित करते हुए कहा कि मैंने प्रधानमंत्री मोदी से रविवार को सुबह इस मुद्दे पर बात की थी। अगर वे दवा की आपूर्ति की अनुमति देंगे तो हम उनके इस कदम की सराहना करेंगे। अगर वे सहयोग नहीं भी करते हैं तो कोई बात नहीं, लेकिन वे हमसे भी इसी तरह की प्रतिक्रिया की उम्मीद रखें। ट्रंप ने कहा कि भारत कई वर्षों से अमेरिका व्यापार नियमों का फायदा उठा रहा है और ऐसे में अगर नई दिल्ली हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन के निर्यात को रोकता है तो उन्हें हैरानी होगी। बता दें कि भारत ने पिछले महीने हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन के निर्यात पर प्रतिबंध लगा दिया था, जबकि कोरोना वायरस संक्रमण के इलाज के लिए ट्रंप इस दवा की जोरदार वकालत कर रहे हैं। अमेरिका के धौंस जमाने वाले ये तेवर नए नहीं है। इससे पहले भी मुश्किल समय में वो भारत की उम्मीदों को झटका दे चुका है। बात करें साठ के दशक की तो उस वक्त भी अमेरिका का रवैया बेहद अन्यायपूर्ण था। अकाल के बीच अमेरिका ने भारत की आधी अधूरी मदद की। साल उन्नीस सौ पैंसठ में पाकिस्तान के साथ जब भारत का युद्ध हुआ था तो देश अमेरिका की तरफ उम्मीद भरी निगाहों से देख रहा था, लेकिन उससे जो किया उसकी कहीं मिसाल नहीं मिलती। क्या है वो किस्सा? असल में उन्नीस सौ बासठ के भारत चीन युद्ध से देश आर्थिक रूप से कमजोर हो चुका था। उन्नीस सौ चौंसठ में भारत कई चुनौतियों से जूझ रहा था। देश के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू का देहांत हो चुका था और लाल बहादुर शास्त्री ने देश की कमान संभाली ही थी। देश खाने के संकट से जूझ रहा था और अकाल की नौबत आ गई थी। तब भारत ने अमेरिका से अनाज की मदद मांगी थी, लेकिन उसने भारत को दोयम दर्जे का लाल गेहूं भेजा। अमेरिका के इसी धोखे के बाद भारत में हरित क्रांति की नींव पड़ी थी। इसी दौर के बात है जब देश अमेरिका की पी एल चार सौ अस्सी स्कीम के तहत हासिल लाल गेहूं खाने को बाध्य था। उस समय अमेरिका के वर्तमान राष्ट्रपति लिंडन जॉनसन ने प्रधानमंत्री शास्त्री को धमकी दी कि अगर युद्ध नहीं रुका तो गेहूं का निर्यात बंद कर दिया जाएगा। शास्त्री जी ने दो टूक जवाब देते हुए कहा कि बंद कर दीजिए। उन्होंने अमेरिका से गेहूं लेने से भी इनकार कर दिया था। यहीं से उनके प्रसिद्ध नारे ने भी जन्म लिया था। अक्टूबर उन्नीस सौ पैंसठ में दशहरे के दिन दिल्ली के रामलीला मैदान में शास्त्री ने पहली बार जय जवान जय किसान का नारा दिया था। तो वहीं आज अमेरिका भारत से गुहार लगा रहा है, साथ ही धमकी दे रहा है। दरअसल यहाँ चार लाख एक हजार से अधिक लोग संक्रमित हो चुके हैं और बारह हजार से अधिक लोगों की मौत हो चुकी है। तो सवाल उठता है कि हाइड्रोक्लोरोक्वीन ही क्यों? तो बताते चले कि जैसे स्वाइन फ्लू की महामारी के दौरान टैमी फ्लू काफी कारगर रही थी, उसी तरह हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन जो कि मलेरिया की दवा है, कोरोना वायरस के कई मामलों से निपटने में बहुत कारगर सिद्ध हो रही है। यही वजह है कि अमेरिका को भारत के आगे गुहार लगानी पड़ रही है, साथ ही धमकी देने से भी वह गुरेज नहीं कर रहा।
तो वहीं अब देखना ये दिलचस्प होगा कि अगला कदम भारत सरकार की क्या रहती है। अगर कोई सवाल या सुझाव हो तो नीचे कमेंट कर जरूर बताएं और चैनल पर बने रहना चाहते हैं तो इसे सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर दबाएं।